हेलो बच्चों, नमस्कार। प्यारे बच्चों, relation फंक्शन के लिए हम लोगों ने काम करना शुरू किया था और मैंने बहुत सारे आपको फंक्शन के क्वेश्चंस भी करवाए थे और relation के क्वेश्चन भी करवाए थे, लेकिन एक बच्चे का ऐसा डाउट आया है जो मुझे समझ में नहीं आ रहा कि उसने ये डाउट पूछा क्यों। उसने ये डाउट पूछा बच्चों कि जैसे ये लिखा हुआ है, ये था ना नाइन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, greater than and equal to zero, ठीक है, ठीक, यही कुछ ऐसा ही था। अब वो कह रहा है कि सर हमने इसमें से माइनस कॉमन आखिरकार क्यों निकाला, क्योंकि माइनस अगर जीरो के पास चला भी जाए तो जीरो पे कोई फर्क नहीं पड़ता। अरे मेरी बात तुम्हारी बात बिल्कुल सही है, लेकिन इनइक्वालिटी सॉल्व करना अगर तुम जानते हो तो खुद ही सोचो ना यार। चलो मैं इसको माइनस कॉमन नहीं लेता हूं, बात खत्म करते हैं। अब सिंपल सी बात सोचना, अभी इसको देखना और अब इसको देखना, इसको ना मैं देखो दो तरीके से करके दिखा रहा हूं। अगर माइनस कॉमन ले रहे हो तो x square minus nine greater than and equal to zero बन रहा है, यही है। अच्छा, फिर मैंने क्या समझाया कि जब माइनस उठा के इधर से उधर लेके जाओगे तो भाई क्या हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। अब उसने बोला कि भाई माइनस उधर लेके जाएंगे तो जीरो पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो अरे भाई बचपन से आप लोग क्या पढ़ते आ रहे हो, बचपन से क्या पढ़ते आ रहे हो कि वैल्यू जो होती है वो छोटी और बड़ी वो किसी कारण से होती है, ठीक है, उस पर माइनस प्लस का ही फर्क होता है। वो क्यों होता है देखो, मेरी बात सिंपल सी सोचना। चलो मैं ये माइनस वाले चोचले नहीं कर रहा हूं, सीधा इस माइनस एक्स स्क्वायर को उठा के उस तरफ ले जाओ तो क्या बन जाएगा, जरा देखना भाई, देखो बना कि नहीं बना। अब इस प्लस, ये इधर प्लस का नाइन उधर उठा के ले जाओ, देखो बना कि नहीं अपने आप छोटा। देखो चाहे इस वाले फिगर को ले लो चाहे इस वाले फिगर को ले लो, बात तो एक ही है। हम्म, अभी भी जीरो छोटा आ रहा है, अभी भी जीरो छोटा, तो चाहे माइनस कॉमन लेके करो चाहे दोनों को रिप्लेस करके करो उस तरफ, बात एक ही होती है। और ये रिप्लेस करने की जरूरत क्यों पड़ी, क्योंकि भाई लास्ट में आंसर एक्स स्क्वायर में निकालोगे तो प्लस का ही आंसर, माइनस का थोड़ी निकाल दोगे। अब ऐसा तो है नहीं कि भाई तुम यहाँ पे ये आप जैसे यहाँ पर ये है उठा के उधर भेज दोगे, तब भी यार कैसे भी कर लो, आप कैसे भी कर लो, आपको लास्ट में यही चीज मिलेगी, ठीक है। तो माइनस कॉमन करके जब उधर भेजते हैं तो इस वजह से हमें साइन चेंज करना पड़ता है, ठीक है। मुझे इतनी तो अकल मुझे भी है भाई कि जीरो पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा अंडरस्टैंडिंग लगाओ, टेंथ तक मैथ पढ़ी है आपने कि हाँ भाई हमें पता है माइनस तक जीरो पे कोई फर्क नहीं डालेगा, लेकिन बच्चों इस पे तो डल जाएगा ना, ये माइनस की चीज वहां जाएगी तो प्लस ऑटोमेटिक हो जाएगी, तो इस वजह से ये साइन चेंज करना पड़ता है, ठीक है। तो ये सब चीजें छोटी मोटी होती हैं, तो अंडरस्टूड सी बात है। चलो कोई नहीं, फिलहाल हमने फंक्शन के लिए और relation के लिए हम लोगों ने क्वेश्चन भाई काफी सारे कर लिए थे। अब मैं कुछ और इक्का दुक्का क्वेश्चन और करवा रहा हूं जिसमें मोड वाले क्वेश्चन भी करवा देता हूं, ताकि आपको फंक्शन से रिलेटेड फिर कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। फंक्शन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम ना हो, मैं और कुछ क्वेश्चन करवा देता हूं।
हम्म, हाँ जी, अब जैसे ये क्वेश्चन देख लो बच्चों, जैसे ये क्वेश्चन मैं ये करवा देता हूँ। हाँ जी, जैसे बच्चों ये क्वेश्चन देखो, f of x is equal to x minus three, x minus three, two x plus one, two x plus one. हमें बच्चों इसका कह रहा है डोमेन निकालो और रेंज निकालो। क्या निकालो? डोमेन निकालो और रेंज निकालो। चलो ठीक है, नाउ भाई आपको अच्छे से पता है क्या कहेंगे। हाँ भाई, हमें यहाँ पे क्या लिखना है, वही अपनी पुरानी लाइन, क्या, for D F f of x must be a real number, a real number, ठीक है। सो एफ ऑफ ये f of x must be a real number, तो हम आगे क्या लिखेंगे भाई, आगे लिखेंगे x minus three two x, two x plus one must be real, must be real, क्योंकि अगर पूरा फंक्शन एक रियल नंबर है तो यानी कि ये चीज हमारी क्या होनी चाहिए, रियल होनी चाहिए। अब देखो सीधी सी बात है बच्चों, सीधी सी बात है, नंबर चाहे प्लस में आए चाहे माइनस में आए, नंबर चाहे प्लस में आए चाहे माइनस में आए, होता रियल ही है। तो इसका मतलब हमें माइनस प्लस से तो कोई लेना देना है नहीं, ठीक है। अच्छा, अब इतना मुझे पता है कि जब ये रियल होना चाहिए तो बस किसी भी हाल में ये रियल कब नहीं होगा, क्योंकि देखो इसके अंदर रूट वूट का कोई चक्कर है ही नहीं, इसके अंदर रूट का कोई चक्कर है ही नहीं। तो जब रूट का कोई बच्चों चक्कर ही नहीं है, रूट का कोई चक्कर ही नहीं है, तो मेरे को बस एक बात से मतलब है कि बच्चों जब बिना रूट के कोई भी नंबर रियल नहीं होता है, कैसी कंडीशन में, इस कंडीशन में, ठीक है, p अपॉन में जीरो, p मतलब क्या, कोई भी नंबर अपॉन में जीरो, ठीक है। अगर फ्रैक्शन में वैल्यू जीरो आती है तो समझ लेना कि ये रियल नंबर नहीं है। क्यों? क्योंकि ये क्या बन जाएगा, इनफाइनाइट, ठीक है। क्यों भाई? क्योंकि हमने क्या सीखा है, टेंथ क्लास में भी सीखा है कि अगर किसी चीज को जीरो से डिवाइड करोगे तो हम उसको डिफाइन नहीं कर सकते, इसलिए हम उसे अनडिफाइन कहते हैं इन, या इनफाइनाइट वैल्यू कहते हैं, कि उसकी जितनी चाहे उतनी वैल्यू निकाल लो, ठीक है। तो इस वजह से बच्चों हमें बस यहाँ पे अगर डोमेन निकालना है तो वो रियल नंबर होना चाहिए, और रियल नंबर कब होगा, जब नीचे जीरो ना हो। सो तो हम यानी यहाँ पे क्या कहेंगे, हम यहाँ पर क्या कहेंगे बच्चों, ऐस-, ऐसा क्या काम करें जिसकी वजह से ये रियल ना हो। तो बच्चों हमें क्या चाहिए, हमें इतना चाहिए कि अगर ये रियल नंबर होगा अगर ये रियल नंबर होगा तो ये नीचे वाली जो पार्टी होनी चाहिए वो जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए, वो जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए। तो बस बात खत्म भाई, जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए तो इसका मतलब क्या कि इसकी कौन सी ऐसी वैल्यू है जो इसको जीरो के बराबर लाके खड़ी कर देगी। तो चलिए प्लस का वन उस तरफ जाके क्या हो जाएगा, माइनस का वन, टू वहां जाके divide, minus one by two, यानी बच्चों x की वैल्यू माइनस वन बाय टू नहीं होनी चाहिए, बाकी कोई सी वैल्यू आएगी तो ये क्या होगा, रियल नंबर होगा। तो चाहे तो चेक करके देख लो। हाँ भाई, minus one by two three, two minus one by two plus one, two से टू कट गया। हाँ भाई, ये माइनस वन बाय टू और माइनस तीन, साढ़े तीन होता है, तो मतलब माइनस का सात बटा दो और ये माइनस का एक प्लस का एक, तो माइनस का सात बटा दो और माइनस एक एक जीरो। तो भाई ये तो सारे जीरो, सारा के सारा क्या बन गया, क्योंकि आपको मैंने क्या बताया, p अपॉन जीरो क्या होता है, इन्फिनाइट, मतलब डिफाइन नहीं किया जा सकता, तो ये भी इन्फिनाइट हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि x की वैल्यू माइनस वन बाय टू छोड़कर सारे नंबर डोमेन होंगे। सो, तो हम लिखेंगे domain of function is all real number, लेकिन किसको छोड़कर, माइनस वन बाय टू को छोड़कर। इसका मतलब है कि मैंने सारे रियल नंबर के सेट में से इस वाले को माइनस कर दिया, क्योंकि आपको पता ही है डिफरेंस ऑफ सेट का मतलब क्या होता है। डिफरेंस ऑफ सेट का मतलब होता है इसमें से ये माइनस, इसके बचे हुए एलिमेंट खत्म और इसके बचे हुए एलिमेंट रखे जाएंगे। तो मतलब सभी रियल नंबर में से बस ये हटाया जाएगा, बाकी इसको छोड़ के कोई भी रियल नंबर पुट कर दो वो एक रियल नंबर बनाएगा। अब जैसे देखो यहाँ माइनस वन बाय टू है ना, आप चाहे तो plus one by two put करके देख लो, बिल्कुल एक्यूरेट आंसर आएगा आपका, एक रियल नंबर बनता हुआ दिखाई देगा। चाहे तो करके देख लो, देख लो क्या बना भाई, आधे में से तीन गया ढाई, तो माइनस का ढाई, माइनस का पांच बटा दो, एक प्लस एक दो, तो पांच बटा ये नीचे खिसक जाएगा तो माइनस का पांच बटा चार। क्या एक रियल नंबर है? हाँ जी है। और कोई वैल्यू पुट करना चाहते हो और कोई वैल्यू पुट कर लो, लेकिन जब minus one by two put करोगे तो क्या आ जाएगा, जीरो। इस वजह से हमें ये कंडीशन नहीं बनानी है, इस वजह से हमने क्या किया, इसको पहले ही नॉट इक्वल टू जीरो मान के चले कि ऐसी कौन सी वैल्यू जो इसको जीरो के बराबर लाके खड़ी कर सकती है, तो वो है माइनस वन बाय टू। तो डोमेन क्या बना, ऑल रियल नंबर, किसको छोड़ के, इसको छोड़ के, ठीक है। तो ये आ गया बच्चों आपका डोमेन। अब क्या निकालना है, अब हमें निकालना है range. Now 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 for R F, R F भाई ये क्या, हाँ आर एफ निकाल रहे हैं। Let let f of x is equal to y, f of x को हमने क्या लेट कर लिया, वाई के बराबर, और x माइनस थ्री अपॉन में two x plus one. Now अब एक बात याद रखना, y के बराबर लेट कर लिया ना, तो मैंने तुम्हें क्या सिखाया था बच्चों, मैंने तुम्हें यह बताया था कि जब भी हम लोग रेंज निकालते हैं तो वहां पे हम x की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है, यानी कि हमें y को किसी तरीके से, वो x को किसी तरीके से सेपरेट कर देना है। तो कुछ नहीं करना बच्चों, x को सेपरेट करना है, इसको, इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन, इसको इससे मल्टीप्लाई, इसको इससे मल्टीप्लाई, क्या बनेगा ये two x y plus y Is equal to x minus three. अब क्या करेंगे फटाफट बताओ, इसको उठा के इधर या इसको उठा के इधर, इसको उठा के इधर, तो ये y माइनस का थ्री इधर आके प्लस का थ्री, ये इधर आके टू एक्स वाई, तो y प्लस थ्री यहाँ से x कॉमन ले लो, one minus two two y, one minus two y नीचे आ जाएगा, तो x बराबर y plus three one minus two y. हमें बच्चों ये मिल गया, हमें ये मिल गया। अब क्या करना है बच्चों हमें, अब एक सिंपल सा काम करना है वही कि हमें अगर वही अगर हमें इसका क्या निकालना है, रेंज निकालना है, तो आपको अच्छे से पता है कि फ्रैक्शन की वैल्यू में जीरो नहीं होना चाहिए, फ्रैक्शन की वैल्यू में नीचे क्या नहीं होना चाहिए, जीरो। सो सो ठीक है, अब क्या है, अब हम यहाँ पर शुरू करते हैं। एक मिनट बच्चों,
आ जाओ भाई मार्केट वालों, दुकान वालों, कारखाने वालों, आने जाने वालों, गरम ताजा हलवा पराठा मंगा लो भाई। लो भाई आपकी मार्केट के अंदर ही खड़े भाई हलवे पराठे वाले।
यार हेलो भाई, रिकॉर्डिंग चल रही है, आवाज़ थोड़ी कम कर लो यार,
चले आओ मेरे भाई हलवे पराठे के चाहने वालों, अच्छे माल की कदर कर लो भाई।
सॉरी बच्चों डिस्टर्ब हुआ थोड़ा सा, ठीक है। अच्छा ध्यान से देखिए बच्चों, वो x is equal to, अच्छा हमने क्या निकालना है हमें, अब हमें निकालना है बच्चों रेंज। आपको अच्छे से पता है कि मैंने अभी अभी क्या बताया, जब फ्रैक्शन में वैल्यू होती है तो रेंज जो है ना, जो रेंज होती है बच्चों उसमें नीचे कभी जीरो नहीं आना चाहिए। तो बस बात खत्म। हम क्या लिखेंगे, हम क्या लिखेंगे, y plus three upon one minus two y must be real, must be real. तो ये अगर रियल होना चाहिए, सो मैं क्या कहूंगा कि नीचे वाली पार्टी किसके बराबर ना हो, जीरो के बराबर ना हो। तो इसका मतलब माइनस का टू वाई वहां जाके क्या बन जाएगा, प्लस टू नीचे आ जाएगा, नॉट इक्वल टू जीरो। तो हाँ जी, y किसके बराबर नहीं होगा, वन बाय टू। तो सो क्या बना, रेंज ऑफ फंक्शन क्या आएगा, ऑल रियल नंबर, किसको छोड़ के, वन बाय टू को छोड़ के। चाहे तो वन बाय टू यहां पुट करके देख लो, जीरो बनाएगा, लेकिन वन बाय टू के अलावा कुछ भी पुट कर लो वो जीरो नहीं बनाएगा। ठीक है बच्चों, तो फटाफट इसे नोट कर लो, इस टाइप के क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट होते हैं। कीजिए, जल्दी कीजिए, कर लिया होगा बच्चों आपने। ठीक है, हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। ये नोट कर लिया होगा आपने। कोई डाउट हो तो भेजा करो, ठीक है ना। अभी तक मैं ये देख रहा हूं कि आप लोग डाउट ही नहीं भेज रहे हो, जबकि देख लो मैंने फंक्शन पे आप लोगों को इतने दुनिया भर के क्वेश्चन करवा दिए, शायद मैंने किसी भी साल इतने क्वेश्चन नहीं कराए होंगे बच्चों को जितने इस साल करा दिए। एक एक क्वेश्चन कवर कर रहा हूं मैं।
चलो अब एक आपको करने के लिए देते हैं भाई, ठीक है। चलो मैं आसान सा देता हूँ, एक एनसीईआरटी का ही है, ये देता हूँ। हाँ जी, f of x is equal to x square upon one plus x square, ये करके दिखाओ भाई। X square upon one plus x square, ये करके दिखाओ, जल्दी करके दिखाओ फटाफट, एक सेकंड की भी देरी नहीं होनी चाहिए। हो गया बच्चों? देखो चलिए, जहाँ तक मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने शायद ये कर लिया होगा। हम्म, तो देखिए कैसे किया होगा ये। सबसे पहली बात आपको इसका डोमेन निकालना है, डीएफ। तो आपको पता है f of x must be, must be a real number, must be a real number, ठीक है। अच्छा, अगर ये रियल नंबर होना चाहिए तो आपको पता ही है x square upon one plus x square must be real, must be real, ये भी रियल होना चाहिए। सो, आपको तो पता है ना नीचे वाली चीज कभी जीरो आनी ही नहीं चाहिए, फ्रैक्शन में है ना, तो नीचे वाली कभी चीज क्या नहीं आनी चाहिए, जीरो आनी ही नहीं चाहिए। चलो ठीक है भाई, जीरो नहीं आएगी तो एक बात बताओ, पहली बात तो यहाँ जीरो आ ही नहीं सकता कभी भी, कभी भी। देखो ऊपर जीरो आ जाए चलेगा, लेकिन नीचे जीरो नहीं आनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर ऊपर जीरो आता है तो वैल्यू बनती है जीरो, और जीरो एक रियल नंबर है, जीरो एक रियल नंबर है। लेकिन अगर अपॉन में जीरो आ जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जब अपॉन में जीरो आता है तो वो इन्फिनाइट बना देता है, और इन्फिनाइट कोई रियल नंबर नहीं होता, ठीक है। तो इस वजह से बच्चों यहाँ पे आप कोई सी भी वैल्यू रख दो, कोई सी भी वैल्यू रख दो, यहाँ पे जीरो कभी आ ही नहीं सकता। चाहे तो ट्राई कर लो। हम सोच रहे होंगे कि चल यहाँ माइनस वन रख देंगे तो वन माइनस वन जीरो, अरे भाई यहाँ एक्स स्क्वायर है, माइनस वन रख भी दोगे तो वो तो वापस प्लस वन बन जाएगा, ठीक है। चलो जीरो रख के देख लेते हैं, तो ऊपर का zero square zero, one plus में जीरो का स्क्वायर जीरो, तो जीरो अपॉन वन, तो देखो अपॉन में वन जीरो तो नहीं आया ना, वन आया, तो इसका मतलब क्या हुआ, वैल्यू जीरो, और जीरो क्या होता है, एक रियल नंबर। हाँ, अगर ये ऐसे आ जाता तो दिक्कत हो जाती, क्यों? क्योंकि अब ये एक इन्फिनाइट वैल्यू बनाता जो कि एक रियल नंबर नहीं है। तो इसलिए बच्चों इसका डोमेन तो बताने की जरूरत ही नहीं है, सीधा लिख दो domain is real number, all real numbers, कोई सा भी नंबर यहाँ पे पुट कर दो, सारे इसके डोमेन है, सारे इसके क्या है, डोमेन। चलो नाउ, नाउ अब क्या लिखेंगे, अब निकालना है फोर आर एफ, फोर आर एफ, मतलब हमें रेंज निकालना है, ठीक है। तो लेट करेंगे f of x is equal to किसके बराबर, y के, जो किसके बराबर है, x square upon one plus x square. Now आपको पता है ये भी रियल होना चाहिए, लेकिन आप वैल्यू किसकी निकालोगे यहाँ पे, यहाँ पे वैल्यू आप x की निकालोगे, तो उठाओ इसको y plus y x square x square, ठीक है, इसको उठा के इधर, इसको उठा के इधर, y एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का y इधर जाके माइनस एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो, y माइनस वन बराबर माइनस वाई, नीचे अपॉन में एक्स स्क्वायर वाई अपॉन में y माइनस वन, ठीक है, इस तरीके से लिया। अच्छा, अब हमें पता है, हाँ जी बच्चों, अब हमें पता है, क्या पता है, हाँ हमें पता है नाउ, क्योंकि बच्चों एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू है यहाँ पे वो जीरो से बड़ी भी आ सकती है, जीरो के बराबर भी आ सकती है, ठीक है। अगर मैं इसके हिसाब से देखूं तो यहाँ पे कोई सी भी वैल्यू रख दूं तो भाई वहां पे जीरो से बड़ी या जीरो के बराबर भी रख दूं तो क्या रहेगा, रियल नंबर आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी अगर, अब चलो अगर मैं यहाँ की बात करूं तो भी कंडीशन सेम, लेकिन अगर मैं रेंज की बात करूं यहाँ पे भी कोई सा भी रियल नंबर रख दूं, चाहे माइनस का रख दूं चाहे प्लस का रख दूं, हर हाल में वापस क्या हो जाना है, वो वो हर हाल में पॉजिटिव हो जाना है। सो, हम एक काम करते हैं, हम एक्स स्क्वायर की जगह क्या रखते हैं, क्योंकि भाई यहाँ पे x is belongs to real number, तो यहाँ पे रखते हैं माइनस वाई अपॉन में y minus one greater than and equal to किसके रख लेंगे भाई, जीरो के रख लेंगे, ठीक है। लेकिन हाँ, लेकिन एक बात ध्यान रखना कि यहाँ पे क्या नहीं होना चाहिए, यहाँ पे y की वैल्यू वन नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पे y की वैल्यू बच्चों वन आ जाएगी तो वन माइनस वन क्या हो जाएगा, जीरो। और आपको मैंने बता रखा है फ्रैक्शन में कभी भी वैल्यू जीरो नहीं आनी चाहिए, तो यानी वन को छोड़ के सारा काम करेंगे हम, ठीक है। लेकिन भाई रेंज हमें चाहिए, रेंज, और आपको पता ही है रेंज ऑलवेज क्या होता है, रियल नंबर होता है, और रियल नंबर क्या होगा हमेशा जीरो से, सॉरी रेंज हमेशा रियल नंबर होता है, लेकिन कैसा real number, positive real number, ठीक है, नेगेटिव रियल नंबर नहीं लेते, किसमें, रेंज में। ये बात हम सीखते आ रहे हैं शुरू से ही। अच्छा, तो अब हम क्या करेंगे ऐसी सिचुएशन को यानी सॉल्व करने के लिए हम क्या करें, तो हमें एक काम करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे ना आप यहाँ पे काम करो, मल्टीप्लाई बाय किससे करवा दूं, multiply by y minus one का होल स्क्वायर से मल्टीप्लाई करवा दो तो ज्यादा सही रहेगा, ताकि कट जाएगा ना यहां से। By both multiply by in both side, in both sides, भाई दोनों तरफ ना, दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दो y माइनस वन के होल स्क्वायर से।
हाँ जी, तो एक बार से एक बार गया तो बचा minus y, y minus one, ठीक है, और जीरो से तो कोई भी चीज होगी जीरो बन जाएगी। अब देखो फिर से वही वाली बात कि जब मैं माइनस उठा के उस तरफ लेके जाऊंगा तो अपने आप ये क्या हो जाएगा, जल्दी बता दो, less than and equal to zero हो जाएगा। क्या हो जाएगा, less than and equal to zero हो जाएगा। इसमें मुझे कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अब क्या है भाई, आपको अच्छे से पता है, अगर ये है y और ये है वन माइनस वाई, तो क्या मैं इस वाले को, इस y को क्या मैं y माइनस जीरो लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं, या y प्लस जीरो लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? अरे बिल्कुल लिख सकता हूं। क्यों? क्योंकि अगर y में जीरो ऐड कर दूं या जीरो माइनस कर दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। y में जीरो ऐड करने पे या जीरो माइनस करने पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मुझे इससे क्या पता चला, मुझसे मुझे इससे ये पता चला कि भाई y की वैल्यू, y की वैल्यू, y की वैल्यू जीरो से बड़ी और छोटी हो सकती है, ओ सॉरी जीरो से बड़ी और उसके बराबर हो सकती है, लेकिन, लेकिन वन से छोटी होएगी, लेकिन वन से छोटी होएगी। क्यों? क्योंकि अगर मैं वन के बराबर पुट कर दूंगा तो आपको तो अच्छे से पता है कि यहां वन रखते ही क्या हो जाएगा, फ्रैक्शन जीरो बन जाएगा, ओ सॉरी फ्रैक्शन में, फ्रैक्शन के अपॉन में जीरो बन जाएगा। और हमने ये बात पहले ही साबित कर ली है कि यहाँ y इक्वल टू क्या नहीं होना चाहिए, वन नहीं होना चाहिए। तो इसका मतलब जो हमारा रेंज बना, जो हमारा रेंज बना फंक्शन का, वो क्या बना कि y की वैल्यू जीरो से बड़ी और उसके बराबर होनी चाहिए, लेकिन वन से छोटी। तो इसका मतलब हमारा जो रेंज बना वो जीरो से लेके वन के बीच, और ब्रैकेट देख लो कौन सा है, जीरो के पास क्लोज्ड है जबकि इसके पास ओपन है, ठीक है। उतारो इसे फटाफट, उतारो इसे फटाफट, यानी वैल्यू जीरो से बड़ी लेनी है लेकिन वन से छोटी लेनी है, ठीक है। बाकी के जो क्वेश्चन हो ट्राई करना, ठीक है। अब एक दो क्वेश्चन और है वो देख लो, फिर खत्म हो जाएगा ये।
चलो भाई बच्चों शुरू करें, शुरू करें, ध्यान से देखना, खत्म करा देता हूं आज मैं ये। आज आपका फंक्शन पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्योंकि सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसके फंक्शन में ही है, रिलेशन में इतने क्वेश्चन है नहीं। फिर भी कोई डाउट रहे तो मेरे को बता देना, ठीक है। चलो अब आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि आपके पास एक फंक्शन दिया हुआ है one upon under root x plus में मोड के अंदर एक्स, इसका डोमेन बताइए। सिर्फ और सिर्फ डोमेन पूछा है इसमें, सिर्फ और सिर्फ क्या पूछा है, डोमेन। तो हमने कहा ठीक है जी, बहुत आराम से बता देंगे। चलो डोमेन की शर्त, फ्रैक्शन में वैल्यू है नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, बस। फ्रैक्शन में वैल्यू है नीचे जीरो नहीं होना चाहिए, बस। चलो ठीक है। दूसरी बात, फ्रैक्शन में वैल्यू है लेकिन बीच में है रूट, बीच में क्या है, यानी सॉरी नीचे क्या है, रूट, और रूट के अंदर कभी भी माइनस का नंबर नहीं आना चाहिए। रूट के अंदर कभी भी माइनस का नंबर नहीं आना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर रूट के अंदर माइनस का नंबर आ जाएगा तो this is a complex number, वो एक कॉम्प्लेक्स नंबर बन जाता है। क्या बन जाता है? Complex number. लेकिन आपको तो पता ही है हमें हर हाल में कैसा नंबर चाहिए, एक रियल नंबर चाहिए। तो बस हाँ जी, four D F F of x must be a real number, must be a real number. So under root x plus x must be real, must be real, must be real. अब मुझे एक सिंपल सी बात बता दो यार, ना यहां पर, ना यहां पर क्या है भाई, ना यहां पर हमारे पास स्क्वायर है, क्योंकि अगर स्क्वायर होता तो सारी वैल्यू अपने आप प्लस में हो जाती, तो हम कुछ भी पुट कर सकते हैं। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों यहां पर आप प्लस की कोई सी वैल्यू पुट कर दो तो रियल नंबर आ जाएगी, प्लस की कोई सी भी वैल्यू पुट कर दो तो रियल नंबर आ जाएगी। कैसे? देखो मैं आपको ना पहले एक बात बताता हूं। ये क्या लिखा हुआ है, मोड एक्स। क्या लिखा हुआ है, मोड एक्स। प्यारे बच्चों मोड की शर्त जानते हो आप कि मोड की शर्त है क्या, मोड आपसे कहता क्या है? तो जरा सुनो ध्यान से, एक बात याद रखना, इफ, इफ यहां पे जो वैल्यू पुट करने वाले हैं, if x put If x put x, अगर मैं x की जगह x पुट कर रहा हूं और x कैसा है ये, प्लस का x, ध्यान रखना मैं यहां पे कहना क्या चाह रहा हूं, x put plus x, x put plus x कर दो जी। जब आप यहाँ पे प्लस एक्स पुट करेंगे ना तो आपको मैं बता दूं प्लस एक्स का मतलब यह है, कहना चाहता हूं मैं यहाँ पे पॉजिटिव इंटीजर या पॉजिटिव नंबर या कोई से भी पॉजिटिव, भाई रियल हो चाहे भाई क्या हो, कोई सा भी रियल नंबर हो, लेकिन पॉजिटिव होना चाहिए। तो ध्यान रखना मोड से बाहर निकल के वो पॉजिटिव ही रहता है, मोड से बाहर निकल के वो पॉजिटिव ही रहता है। अब if x put, if x put क्या रहेगा, हाँ जी क्या पुट किया, माइनस का एक्स। अब हमने क्या पुट किया, माइनस का एक्स। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं इसके अंदर माइनस का एक्स पुट कर दूंगा ना, तब भी मोड से बाहर निकलने के बाद वो क्या हो जाएगा, वो प्लस का एक्स ही रहेगा। ये रूल होता है मोड का कि भाई अगर हम कोई प्लस की वैल्यू मोड के अंदर पुट करें तो वो प्लस की रहती है, और अगर कोई मोड के अंदर माइनस की वैल्यू पुट करें तो बाहर निकल के वो तब भी किसकी रहती है, प्लस की ही रहती है। ये किसका रूल है, ये मोड का रूल है। तो if x put plus x तब भी प्लस का रहेगा, if x put minus x तब भी वो किसका रहेगा, माइनस का। तो आप सिंपल सी बात सोचो, अगर यहां पर आप कोई माइनस एक्स पुट कर देते हो, खुद सोचो अगर आप यहां पे कोई माइनस का नंबर पुट कर देते हो, मान लो आपने माइनस टू पुट कर दिया, तो ये माइनस टू माइनस टू, अब जरा ध्यान से देखना बच्चों, भाई भले ही ये माइनस का है लेकिन मोड से बाहर निकल के वापस प्लस का हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, और कट के क्या बन जाएगा, जीरो अंडर रूट जीरो। तो देखो फ्रैक्शन में जीरो आ गया, हाँ कि ना। और आपको तो पता ही है मुझे फ्रैक्शन में क्या क्या नहीं चाहिए, जीरो नहीं चाहिए। फ्रैक्शन में जीरो से नफरत है हमें, क्यों, क्योंकि इन्फिनाइट नंबर आ जाता है, तो इसलिए हम यहां माइनस का नंबर तो पुट कर ही नहीं सकते। लेकिन लेकिन जीरो से अगर हम बड़ा पुट करें वैल्यू, जीरो से बड़ी वैल्यू पुट करें, ठीक है, जीरो भी नहीं पुट कर सकते, यहां पे हम जीरो भी नहीं पुट कर सकते, क्योंकि अगर आपको पता ही है जीरो अगर आपने पुट कर दिया तो भाई मामला गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखो ना आप खुद देखो, जीरो पुट करोगे तब भी तो जीरो ही रहेगा, और जीरो हो गया तो फिर से जीरो आ गया। तो जीरो से बड़ी वैल्यू पुट करनी है, कोई सी भी जीरो से बड़ी वैल्यू पुट कर दो, ठीक है, जो मन करे वो पुट कर दो। कोई बच्चा कह रहा पांच, ठीक है जी, कर दिया पांच, पांच और ये प्लस का पांच, तो आपको तो पता ही है ये तो पहले से ही प्लस का है। और इसके बारे में आपको मैं अभी अभी बताया कि अगर हम कोई प्लस की वैल्यू पुट करते हैं तो बाहर निकलने के बाद भी वो किसकी रहती है, प्लस की, अंडर रूट टेन, तो ये वन अपॉन अंडर रूट टेन बनेगा और वो एक रियल नंबर होता है, वो एक रियल नंबर होता है। तो इसका मतलब बस मुझे यहाँ पे एक ही बात लिखनी है, नाउ यहाँ पे बस एक ही बात लिखनी है, x must be, x must be greater than, greater than zero, greater than zero, so x is greater than zero. तो हम भाई डोमेन ऑफ फंक्शन मेरा क्या बन गया, डोमेन ऑफ फंक्शन बन गया मेरा जीरो से बड़ा और इन्फिनाइट से छोटा। तो मेरा डोमेन क्या बना, जीरो से बड़ा इन्फिनाइट से छोटा। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ठीक है, हाँ, इसका मतलब क्या होता है, ध्यान देना, इसका मतलब ये होता है कि जीरो से बड़ा है, जीरो के बराबर नहीं है, और इन्फिनिटी से छोटा है, बस ये होता है। और अगर ये नहीं लिखना चाहते हो तो डोमेन एक तरीका और है इसका डोमेन लिखने का, नहीं यार यही तरीका लिखो क्योंकि जीरो से कोई सी बड़ी वैल्यू पुट कर सकते हो, ठीक है। ठीक है, तो डोमेन का हमारा आंसर क्या आया, जीरो से लेके इन्फिनिटी। करो इसे, जीरो से लेके इन्फिनिटी, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन और पूछा गया आपसे, ठीक है, एक क्वेश्चन और पूछा गया। अब की बार आपको एफ ऑफ एक्स जो दिया गया ना वो सेम यही दिया गया है, लेकिन बस बीच में क्या डाल दिया गया है, माइनस। बीच में क्या डाल दिया गया है, माइनस। और फिर से आपसे क्या पूछा है, डोमेन। फिर से आपसे क्या पूछा गया है, डोमेन। अब मैं बताऊं इस क्वेश्चन का डोमेन आ ही नहीं सकता, निकाल ही नहीं सकते आप डोमेन। क्यों, क्यों नहीं निकाल सकते? अरे आप यहां पे चाहे प्लस की वैल्यू पुट कर लो, ठीक है, नहीं नहीं यार, हम्म, अच्छा हाँ ठीक है, आप यहां पे देखो डोमेन इसका निकाल ही नहीं सकते। क्यों नहीं निकाल सकते? आप ना ही यहाँ पे प्लस की वैल्यू पुट कर सकते हो और आप ना ही यहाँ पे माइनस की वैल्यू पुट कर सकते हो। दोनों का रीजन सुनेंगे क्यों इसका डोमेन क्यों नहीं निकल सकता। अगर आप कोई मान लीजिए माइनस का नंबर पुट करते हैं, फॉर एग्जांपल माइनस टू पुट किया आपने, तो देखो जरा होगा क्या, minus two minus two minus two minus, ये मोड वाली चीज है भाई, बाहर निकल के प्लस की रहेगी, लेकिन बाहर ये वाला माइनस तो माइनस ही रहेगा। अंडर रूट माइनस दो माइनस दो माइनस चार। अब बताओ रूट के अंदर क्या कभी माइनस का नंबर होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। और आपको अच्छे से पता है कि रूट के अंदर अगर माइनस का नंबर आ गया तो वो क्या होगा, वो एक रियल नंबर नहीं होगा। तो पहली बात तो यहीं खत्म होती है। अब करते हैं दूसरी बात कि अगर हम कोई प्लस का नंबर पुट कर देते हैं, मान लीजिए हमने प्लस का टू पुट कर दिया, चलिए जी टू और ये टू, अंडर रूट टू, भाई मोड से बाहर निकलने पे भी टू ही रहेगा, लेकिन ये तो बाहर का माइनस है टू, तो कट कट के क्या आ गया जीरो। और आपको पता ही वन अपॉन में जीरो क्या बनाएगा, इन्फिनिटी। और आपको मैंने अच्छे से बता रखा है कि हम कभी भी फ्रैक्शन में जीरो पसंद नहीं करते हैं अपॉन के अंदर। तो बस ये क्या बना रहा है, इन्फिनाइट। तो यहां पे हम यहाँ पे साफ लिखेंगे it domain is phi, phi मतलब नल, नल सेट, ठीक है, इसका डोमेन निकल ही नहीं सकता, ठीक है, इसका डोमेन निकल ही नहीं सकता। तो कंडीशन समझ में आई, नोट करो फटाफट, नोट करो। एक क्वेश्चन और करा देता हूं, फिर जय श्री राम, फिर आपका सारे के सारे फंक्शन से रिलेटेड क्वेश्चन खत्म हो जाएंगे। और अगर आपको लगता है कोई नया क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है तो खोज खाज के लाओ, फिर वो भी करा देंगे, ठीक है। एक क्वेश्चन और ढूंढ लेता हूं मैं कोई बढ़िया सा, चलो ये करा देते हैं, एक अच्छा क्वेश्चन है।
चलो ये क्वेश्चन और देख लो। हम्म, ब्रेक हो जाए, ब्रेक हो जाएगी वीडियो।
देखो जी, ये एक लैंग्वेज की शालू जोशी थी, उनको क्लासेस का नहीं पता अभी तक।
हम्म, रिस्पॉन्स ही नहीं आता कोई।
हाँ, शालू से तो मुझसे पूछ रही है, मुझसे पूछ रही है।
उसे कह दो कि मैं पाँच मिनट में फोन करता हूँ, मैं पाँच मिनट में फोन करता हूँ उसे। हाँ जी बच्चों, अब देखिए जरा, आपके पास एक फंक्शन दिया गया है x plus two upon mod के अंदर x plus two. आपसे बोल दिया गया डोमेन निकालो, रेंज निकालो। ठीक है जी, डोमेन निकालो, रेंज निकालो। मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चन को मुझे कराने की जरूरत है, लेकिन फिर भी अब लग रहा है कि भाई मोड आ गया तो क्या करें, इतनी टेंशन बाजी, तो लो भाई कराते हैं। वही for D F, f of x must be a real number, ठीक है। So x, x plus two upon mod x plus two must be real, ये भी क्या होना चाहिए, ये रियल होना चाहिए। अगर एफ ऑफ एक्स एक रियल नंबर है तो ये भी क्या होना चाहिए, एक रियल होना, ये भी खुद रियल होना चाहिए। अच्छा, अब मुझे एक सिंपल सी बात बताओ भाई, मुझे एक सिंपल सी बात बताओ, अगर मुझे ये रियल चाहिए तो बस मुझे क्या देखना है कि भाई ये नीचे वाली कंडीशन जीरो ना बने, क्योंकि आपको पता ही है फ्रैक्शन में कभी भी नीचे वाली चीज क्या नहीं बननी चाहिए, जीरो। क्यों? क्योंकि अगर वो नीचे जीरो बन गया तो वो रियल नंबर नहीं रहेगा। देखो मैं एक ही बात को कम से कम पांच छह क्वेश्चनों में बार बार रिपीट क्यों कर रहा हूं, ताकि ये बात तुम्हारे दिमाग के अंदर बैठ जाए कि हाँ भाई फ्रैक्शन के अंदर जीरो नहीं लाना, रूट के अंदर जीरो नहीं लाना, ठीक है। ये बात बिल्कुल दिमाग में बैठ जानी चाहिए। और वो भी कब नहीं लाना, जब वो फ्रैक्शन में यानी अपॉन में हो, ठीक है, डिनोमिनेटर के पास हो, तो बस बात खत्म। So So x plus two is greater than क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, जीरो के इक्वल भी नहीं होना चाहिए, ठीक है, जीरो के इक्वल भी नहीं होना चाहिए। अच्छा, ये जीरो से क्या होना चाहिए, ग्रेटर होना चाहिए। और अच्छा, मोड से बाहर निकल के कोई भी चीज किसकी रहती है, प्लस की रहती है। प्लस का टू उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का टू। इट मीन्स क्या हुआ कि भाई हमें यहाँ पे, हमें यहाँ पे क्या नहीं लेना है, हमें यहाँ पे, सॉरी एक मिनट एक मिनट एक मिनट, एक गड़बड़ हो गई, सॉरी, हमें इसे जीरो के इक्वल नहीं लेना, हमें इसे क्या नहीं लेना, जीरो के इक्वल नहीं लेना। अब देखो मोड से बाहर निकलेगा तो कोई भी चीज क्या रहेगा भाई, प्लस की ही रहेगी, ठीक। अब प्लस की चीज, प्लस का टू उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का। मीन्स कहना क्या चाहता हूं मैं, कहना यह चाहता हूं कि x की वैल्यू यहां माइनस टू नहीं होनी चाहिए, बाकी कोई सी वैल्यू हो हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो it means domain of function is all real number except भाई क्या, माइनस टू, एक्सेप्ट माइनस टू, क्योंकि माइनस टू यहां रखोगे तो जीरो बन जाएगा, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से हमने डोमेन सॉल्व किया। अब किसकी बारी है, रेंज की। नाउ रेंज यानी आर एफ फॉर आर एफ। हाँ जी, अगर आर एफ मुझे सॉल्व करना है तो देखो यहाँ मोड है ना, नीचे अपॉन में है ना, तो ये दो केस बनाएगा। रेंज में कितने केस बनाएगा, दो केस बनाएगा। किस किस तरीके के दो केस बनाएगा जरा ध्यान से देखना। हाँ जी भाई, ध्यान से देखना। हाँ जी, अब देखो रेंज दो केस कौन कौन से बना सकता है, रेंज यहाँ पे दो केस कौन कौन से बना सकता है। तो अगर मैं यहाँ पे रेंज बनाना चाहता हूं, अगर मैं यहाँ पे रेंज बनाना चाहता हूं तो मुझे पहले ये देखना पड़ेगा कि मैं वैल्यू कौन कौन सी पुट कर सकता हूं, मैं वैल्यू कौन कौन सी पुट कर सकता हूं। तो पहले ये देखो, let f of x is equal to किसके बराबर लेंगे, y, और y किसके बराबर आ जाएगा, x प्लस टू, और मोड के अंदर x plus two. So case first, अब इसके अंदर ना दो केस बनते हुए दिख रहे हैं मुझे, कौन कौन से, कौन कौन से, when x plus two is greater than zero, is greater than zero. हाँ भाई, क्यों? क्योंकि मोड की वैल्यू प्लस में भी होती है अंदर से और मोड की वैल्यू माइनस में भी होती है। तो आप एक काम करो, मोड में मतलब ऐसे ले लो, x plus two is greater than zero. अगर बच्चों ये ग्रेटर देन जीरो है, सो y की वैल्यू, हाँ जी कौन सी वाली लेंगे, यहाँ पे एक बार प्लस वाली लेंगे, वैल्यू कटेगी तो कितनी आई, y की वैल्यू किसके बराबर आ गई भाई, वन के। केस सेकंड, अब केस सेकंड ले लो, हाँ जी y की वैल्यू एक बार वन आ गई, अब एक बार क्या ले लो केस सेकंड में, when when x plus two is less than zero. भाई अगर लेस देन जीरो होगा तो इसका मतलब क्या हो सकता है कि मोड के अंदर की वैल्यू नेगेटिव भी आ सकती है, क्योंकि मैंने अभी अभी लिखवाया था यहाँ पे कि मोड के अंदर की वैल्यू पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। तो एक बार हम पॉजिटिव मान के चल रहे हैं क्योंकि जीरो से ग्रेटर है, और एक बार हम नेगेटिव मान के चल रहे हैं ताकि भाई किससे छोटा आ जाए, जीरो से छोटा। तो लो जी नेगेटिव मान के चल गए, कट गया, y minus one, y minus one, तो it means so हाँ जी, रेंज ऑफ फंक्शन y की वैल्यू होती है, y की वैल्यू कहां से कहां तक, माइनस वन से वन तक, ये आपका रेंज आ गया। ठीक है बच्चों, तो जो इजीली सॉल्व कर सकते हो उसे हम सॉल्व कर देते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से हमारा डोमेन और रेंज ये खत्म हुआ। ठीक है, हमारे फंक्शन के टॉपिक्स खत्म हो गए। फिर भी कोई डाउट आता है अगर बच्चों तो मुझे बताना आप लोग, ठीक है, वो सारे डाउट मैं एक ही क्लास में लेके कवर कर दूंगा। अगर किसी बच्चों के कोई डाउट आ रहे हैं तो देखो, मोड से रिलेटेड, विदाउट मोड से रिलेटेड, रूट से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस मैंने यहाँ पे कवर अप कर दिए हैं। फिर भी कोई डाउट आता है मुझे MESSAGE कीजिए WHATS APP नंबर पर, ठीक है, और आपका डाउट मैं फिर कवर कर दूंगा। ठीक है, चलो अच्छा, अब एक बात और, मंडे को, ठीक है, अब तक मैं बिजी चल रहा था बहुत ज्यादा, ठीक है, जिसकी वजह से एक टेस्ट हमारा डिले हो गया है, एक टेस्ट हो चुका है, लेकिन मंडे को हर हाल में ट्रिग्नोमेट्री का कंप्लीट टेस्ट होएगा। तो आप लोग एक बार फिर से ट्रिग्नोमेट्री की तैयारी कीजिए, पहले ट्रिग्नोमेट्री का टेस्ट और ठीक उसके दो तीन दिन बाद फ्राइडे तक मैं सेट्स का टेस्ट लूंगा। तो आप लोग रेडी हो जाइए, मंडे को ट्रिग्नोमेट्री का टेस्ट होगा, ठीक है, शाम सात बजे, सात बजे ट्रिग्नोमेट्री का टेस्ट, तो रेडी कर लो सभी बच्चे, ट्रिगो का टेस्ट है। ठीक है, चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, बाकी टेस्ट की तैयारी कीजिए। All the best.